नमस्कार, Des Ki Baat में हाजिर हैं और पहले बात दिल्ली की। दिसंबर 2022 में दिल्ली में MCD का आम चुनाव पार्टी ने जीता, लेकिन MCD की असली सत्ता अब BJP के हाथ में चली गई है। MCD की सबसे ताकतवर स्टैंडिंग कमेटी में अब BJP का बहुमत हो गया है। 18 सदस्यों वाली स्टैंडिंग कमेटी में अब BJP के 10 सदस्य हो गए, जबकि सत्ताधारी आम आदमी पार्टी के 8 सदस्य रह गए हैं। दिल्ली नगर निगम की स्टैंडिंग कमेटी की 18वीं सीट पर हुए चुनाव में BJP के सुंदर सिंह तंवर जीत गए। उनको 115 वोट मिले। उनकी जीत से 18 सदस्यों वाली स्टैंडिंग कमेटी में BJP के 10 सदस्य हो गए, आपके 8 रह गए। यानी अब स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन BJP का बनना तय हो गया है। आज का चुनाव सिर्फ एक घंटे में ही खत्म हो गया, क्योंकि केवल BJP के पार्षदों ने ही वोटिंग में हिस्सा लिया। आम आदमी के पार्षदों ने इस चुनाव का बहिष्कार किया था। कांग्रेस ने कल ही चुनाव से दूर रहने की घोषणा कर दी थी। इस पर अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी शरद शर्मा।
दिसंबर 2022 में दिल्ली में MCD का चुनाव तो आम आदमी पार्टी ने जीता था, लेकिन अब MCD के अंदर असली सरकार BJP बनाने जा रही है, क्योंकि MCD की सबसे पावरफुल बॉडी स्टैंडिंग कमेटी में BJP को बहुमत मिल गया है। MCD की स्टैंडिंग कमेटी में कुल 18 सदस्य होते हैं, BJP के 10 सदस्य हो गए हैं, आम आदमी पार्टी के 8 ही सदस्य रह गए हैं। यानी कि अब स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन BJP का ही होगा। इसके लिए एक आखिरी सदस्य का चुनाव बचा हुआ था। सत्रह सदस्यों के चुनाव पहले ही हो चुके थे, जिसमें नौ सीट BJP जीत चुकी थी, आठ सीट आम आदमी पार्टी जीत चुकी थी। अगर BJP नौ से दस हो जाती तो सीधे सीधे BJP को बहुमत मिल जाता, BJP का चेयरमैन बनना था। आम आदमी पार्टी अगर आठ से नौ हो जाती तो उस सूरत में वो BJP के साथ बराबरी करती और जो फैसला है कि कौन बनेगा MCD Standing Committee का चेयरमैन, ये लकी ड्रॉ से होता। लेकिन अट्ठारहवें सदस्य के लिए जो चुनाव हुआ, इसमें गुरुवार को भी विवाद रहा, हंगामा रहा, शुक्रवार को भी रहा और आम आदमी पार्टी ने यह कह के चुनाव का बहिष्कार कर दिया कि उपराज्यपाल ने इसमें दखल दिया है। जब मेयर ने पांच अक्टूबर तक के लिए सदन को स्थगित कर दिया है तो फिर उपराज्यपाल ने इसमें दखल क्यों दिया और क्यों एक अधिकारी को, यानी कि जो MCD के एडिशनल कमिश्नर हैं, उनको पीठासीन अधिकारी नियुक्त कर दिया गया कि वो चुनाव कराएंगे, जब तक अब जबकि अब तक परंपरा ये है कि चुनाव जो हैं, पीठासीन अधिकारी जो हैं चुनाव के लिए, वो या तो मेयर होते हैं, डिप्टी मेयर होते हैं, या कोई भी जो सदन के वरिष्ठ सदस्य होते हैं उनको ही बनाया जाता है। यानी कि जनता द्वारा जो चुने हुए लोग हैं वही जो है चुनाव करवाया करते हैं सदन के अंदर। लेकिन ये पहली बार हुआ जब एडिशनल कमिश्नर लेवल के व्यक्ति को पीठासीन अधिकारी बनाया गया और चुनाव कराया गया, आम आदमी पार्टी ने इसका बहिष्कार कर दिया। इसके बाद अब सदन के अंदर, दिल्ली नगर निगम के सदन के अंदर BJP ही के, के ही पार्षद बचे थे, क्योंकि आम आदमी पार्टी के तो पार्षद थे नहीं, उन्होंने बहिष्कार किया था, तो केवल BJP के ही पार्षद थे। कांग्रेस के नौ पार्षद थे, लेकिन उन्होंने पहले ही गुरुवार को ही कह दिया कि वो वोटिंग में हिस्सा नहीं लेंगे, इसलिए BJP के ही पार्षद थे, उन्होंने ही वोटिंग की। अब जब अकेले ही दौड़ रहे थे तो उनको ही जीतना था, तो विजयी घोषित BJP का उम्मीदवार हो गया, अठारहवां सदस्य उनका हो गया और इसी के साथ मेजॉरिटी जो है स्टैंडिंग कमेटी के लिए BJP की हो गई। लेकिन ये जीत BJP की विवादित है, क्योंकि संभव है कि इसको लेकर अभी मामला कोर्ट में जाए और उसके बाद कोर्ट ये तय करेगा कि इसमें क्या होना चाहिए। जो आम आदमी पार्टी दावा कर रही है वो बात सही है, या जो BJP दावा कर रही है, उपराज्यपाल दावा कर रहे हैं, जो कमिश्नर ने जो, ने जो किया है वो सब सही है। तो ये सब जब तक नहीं हो जाता तब तक के लिए तो हमें यही मानना होगा कि ये मेजॉरिटी BJP की हो गई है, दस में से अठारह में से दस सदस्य BJP के हो गए हैं और अब MCD के अंदर असली सरकार BJP चलाएगी। पाँच करोड़ से ऊपर के सभी जो प्रोजेक्ट हैं उसको मंजूरी देने का काम BJP करेगी। नई नई नीतियां लेके आना, नए नए प्रोजेक्ट लेके आना, किसी कंपनी को काम पे लगाना है, किसी कंपनी को हटाना है, ये सारे बड़े फैसले जो हैं MCD के अंदर BJP तब तक करेगी जब जब तक कि कोर्ट से अगर कोई बीच में रुकावट नहीं आती है। दिल्ली से अपने कैमरा सहयोगी जेवियर थॉमस के साथ में शरद शर्मा, NDTV India.
दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्र संघ डूसू के लिए वोट डाले जा रहे हैं। वोटिंग आज शाम साढ़े सात बजे तक चलेगी, लेकिन नतीजे अभी नहीं आएंगे क्योंकि हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगा रखी है। सार्वजनिक जगहों से पोस्टर हटने तक नतीजों पर रोक रहेगी। डूसू से जुड़े सैंतालीस कॉलेजेस में ईवीएम से वोटिंग चल रही है। एक लाख चालीस हजार छात्र वोट डाल सकते हैं। इस बार भी एबीवीपी और एनएसयूआई में कड़ी टक्कर है। वैसे लेफ्ट गठबंधन भी मैदान में है। हमारे सहयोगी प्रेरणा दे रही हैं और जानकारी।
दिल्ली यूनिवर्सिटी छात्र संघ के दूसरे चरण की वोटिंग चल रही है। ये वोटिंग साढ़े तीन बजे से शुरू हुई है और साढ़े सात बजे तक चलेगी। और शाम के शिफ्ट में जितने भी कॉलेजेस हैं, जैसे law college two, Satyavati college north campus में और साउथ कैंपस के कई कॉलेज, वहाँ वोटिंग चलेगी। और बता दें कि सुबह की जो वोटिंग है वो साढ़े आठ बजे से शुरू हुई थी और करीब एक बजे तक वोटिंग चली थी। उसके बाद दो घंटे का गैप था, जिसके बाद साढ़े तीन बजे से फिर से वोटिंग शुरू हुई है और बच्चे जो हैं वो लगातार आ रहे हैं और अपने अपने कैंडिडेट्स को वोट कर रहे हैं। करीब डेढ़ लाख बच्चे आज वोटिंग में शामिल होंगे और उसके साथ ही ईवीएम के जरिए जो है वो वोटिंग की जा रही है। और जो पार्टियां हैं वो अपने अपने जीत का दावा कर रही है। एबीवीपी और एनएसयूआई के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है। सभी पार्टी अपने अपने मुद्दों को लेकर मैदान में उतरी है। लेफ्ट फ्रंट भी इस बार कड़ी मेहनत करते हुए दिखाई दे रही है। एसएफआई और आइसा गठबंधन में इस बार चुनाव लड़ रहे हैं और सभी पार्टियों में एक जो कॉमन मुद्दा है वो है वन कोर्स वन फी का। और इसके अलावा एबीवीपी कई सारे वादे कर रही है, जैसे वो स्टूडेंट सेंटर बनाना चाहती है। तो वहीं दूसरी तरफ एनएसयूआई का कहना है कि वो मेंस्ट्रुअल हाइजीन पे ध्यान देगी और इसके अलावा एसएफआई और आइसा की जो गठबंधन है उनका कहना है कि वो स्टूडेंट बेस्ड पॉलिटिक्स करेगी, ना कि धन बल के आधार पर लड़ेगी वो चुनाव। और उसके अलावा जो हाईकोर्ट है, चुनाव वोटिंग तो आज हो जाएगी, लेकिन हाईकोर्ट ने नतीजों पर रोक लगा दिया है। उन्होंने कहा, हाईकोर्ट ने कहा है कि जितने भी पोस्टर्स, ग्राफिटी चुनाव प्रचार में लगाए गए हैं सार्वजनिक स्थानों पर, उसे जब तक नहीं हटाया जाएगा, जब तक साफ सफाई उसकी नहीं की जाएगी, तब तक काउंटिंग नहीं होगी, तब तक जो ईवीएम है उसे सुरक्षित रखा जाएगा और उसकी काउंटिंग तभी होगी जब हाईकोर्ट को ये बता दिया जाएगा कि जो साफ सफाई है, जो पोस्टर्स है, जो ग्राफिटीज हैं, उन सबको साफ कर दिया गया है सार्वजनिक स्थानों पर से, उसके बाद ही काउंटिंग होगी और नतीजे जारी होंगे। नई दिल्ली से प्रेरणा शर्मा, NDTV India के लिए।
दिल्ली के सदर बाजार के ईदगाह पार्क में रानी लक्ष्मीबाई की मूर्ति लगाने पर विवाद बढ़ गया है। कल नमाज के बाद पार्क के बाहर भारी भीड़ इकट्ठा हो गई थी। ये पार्क शाही ईदगाह मस्जिद के बगल में है। दरअसल रानी लक्ष्मीबाई की मूर्ति को कहीं और शिफ्ट किया जाना है। लक्ष्मीबाई की मूर्ति पार्क से 300 मीटर दूर झंडे वाला मंदिर के गोल चक्कर के बीचों बीच है। ट्रैफिक की समस्या से निपटने के लिए इस गोल चक्कर को खत्म करने की तैयारी चल रही है। ईदगाह मस्जिद के बगल की खाली जमीन पर पार्क में डीडीए ने मूर्ति स्थानांतरित करने का काम शुरू कर दिया था, लेकिन आज सुबह अचानक MCD ने काम रोक दिया। इस पर अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी अतुल रंजन।
दिल्ली के सदर बाजार के शाहिदगाह मस्जिद के पास के पार्क में रानी लक्ष्मीबाई की एक मूर्ति स्थानांतरित करने का विवाद बढ़ता जा रहा है। दरअसल रानी लक्ष्मीबाई की जो मूर्ति है वो पास के झंडे वाला मंदिर के गोल चक्कर के बीचों बीच है, लेकिन ट्रैफिक की समस्या को दूर करने के लिए गोल चक्कर को खत्म करना है। अब सवाल उठा कि जो मूर्ति है उसे कहाँ शिफ्ट किया जाए। उसके बाद डीडीए ने तय किया कि उसकी जो मस्जिद के बल के बगल की जो ज़मीन है उसमें शिफ्ट कर दिया जाए। उसके बाद ये विवाद बढ़ गया। मस्जिद कमेटी जो है वो दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग पहुँची, मामला दिल्ली हाईकोर्ट तक पहुँचा। हालांकि दिल्ली हाईकोर्ट ने मस्जिद कमेटी को फटकार लगाई और कहा कि आ, मामला जो है इसे सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश ना किया जाए। लेकिन जो आ, जो मुस्लिम पक्ष है, जो जो नमाजी हैं यहाँ के, उनका ये कहना है कि जो जो खाली पार्क है वो कोई खाली नहीं है, उसको उसे नमाज के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं और अगर वहाँ पे किसी की मूर्ति लगा दी जाएगी तो फिर वो वहाँ पे नमाज नहीं पढ़ सकते। हालांकि और इसी को इसी की वजह से गुरुवार को जो है यहाँ पे नमाज के बाद जो है प्रदर्शन हुआ था। एक काफ़ी संवेदनशील स्थिति बन गई थी कल शाम को। उसके बाद आज जो है पूरे दिन दिल्ली पुलिस काफ़ी चौकस रही। एसएसबी के जवान हो चाहे सीआरपीएफ के जवान हो, वो यहाँ पे मौजूद रहे और पूरे जो मस्जिद का जो कैंपस है उसे एक छावनी में तब्दील कर दिया गया। चारों तरफ से सुरक्षा बल तैनात थे। ड्रोन से जो है पूरी नमाज की जो प्रक्रिया है आज दिन भर की उसे उस पर नज़र रखी जा रही थी। तो कहीं ना कहीं आज एक काफ़ी टेंस्ड माहौल रहा है यहाँ पे सदर बाज़ार में। अब देखना यह है कि दिल्ली हाईकोर्ट में जो है पुनर्विचार याचिका दायर की गई है इस मामले को लेकर मस्जिद कमेटी ने। हालांकि इस पर सुनवाई अभी दिल्ली हाईकोर्ट में होनी बाकी है। Atul Ranjan, NDTV India, Delhi.
बात उत्तराखंड की एक जोड़े के अलग अलग समुदाय के होने के कारण देहरादून के एक इलाके में तनाव बढ़ गया था। रेलवे स्टेशन पर देर रात हुए विवाद के बाद हालात बिगड़ गए। देहरादून के घंटाघर पर हजारों की संख्या में लोग जमा हो गए और चारों तरफ से ट्रैफिक बंद किया गया। रेलवे स्टेशन पर कल के बवाल के बाद आज सुबह पुलिस ने बजरंग दल के नेता विकास वर्मा को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद पलटन बाजार में हंगामा हुआ। किशोर रावत हमारे सहयोगी दे रहे हैं और जानकारी।
देहरादून के रेलवे स्टेशन के पास लखीबाग थाना क्षेत्र में दो समुदायों के बीच में जमकर झड़प हुई, पत्थरबाजी हुई। मामला इतना बढ़ गया कि सार्वजनिक और सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाया। इसके अलावा तमाम जो आसपास वाहन खड़े थे उन पर भी तोड़फोड़ की गई। यहाँ तक कि आगजनी की घटनाओं को भी कोशिश की गई, लेकिन पुलिस मौके पर थी और पुलिस ने पूरे मामले को देखते हुए हल्का बल प्रयोग किया, लाठीचार्ज किया और जिसके बाद पूरे मामले को पुलिस ने अपने कंट्रोल लिया। ये वो देहरादून का रेलवे स्टेशन है कहा जा रहा है और जो जानकारी के मुताबिक है, यहाँ पर बदायूं यूपी से एक युवक और युवती का मामला है। दोनों यहाँ पर पहुँचे थे और उनके जो परिवार वाले हैं वो भी यहाँ पहुँचे थे। युवक और युवती दोनों अलग-अलग समुदाय के थे और दोनों के परिवार वाले जब यहाँ पहुँचे तो उनके बीच में काफ़ी बहस हुई। मामला पुलिस तक पहुँचा और पुलिस जब यहाँ पर पहुँची तो पुलिस ने दोनों पक्षों को समझाने की कोशिश की। समझाने के बाद भी वो लगातार विरोध चल रहा था दोनों के बीच में। अचानक से किसी ने बीच भीड़ में पत्थर फेंका, जिसके बाद वहाँ पर जो मामला था वो काफ़ी बढ़ गया और तनावपूर्ण मामला हो गया और पत्थरबाजी और उसके बाद दंगे जैसा हालात हो गए। पुलिस ने हल्का बल प्रयोग किया, लाठीचार्ज किया, जिसके बाद मामले को कंट्रोल किया। उसके बाद देहरादून में व्यापारी वर्ग ने इस विरोध में, क्योंकि बजरंग दल के एक नेता विकास को पुलिस ने गिरफ्तार किया था और पुलिस ने इस पूरे मामले में करीबन 30 से 40 से ज़्यादा लोगों को मुकदमा किया और कुछ लोगों को नामजद मुकदमा भी किया। नामजद मुकदमा होने के बाद विकास को पुलिस ने गिरफ्तार किया, जिसके विरोध में देहरादून के पलटन जो बाजार है उसके व्यापारी विरोध में आ गए और उन्होंने घंटाघर पर यहाँ घंटाघर पर लगातार वहाँ पर प्रदर्शन किया और सड़कें जाम कर दी, जिसके बाद पुलिस ने उनको समझाया, लेकिन उनका प्रदर्शन लगातार चलता जा रहा था और उनका ये कहना था कि पुलिस ने एक तरफा कार्रवाई की है, दूसरे पक्ष को गिरफ्तार नहीं किया है और उनकी ये भी मांग थी कि उनके जो नेता है, बजरंग दल के नेता विकास को छोड़ा जाए। काफ़ी दबाव हुआ और बजरंग दल के नेता को पुलिस ने छोड़ा, लेकिन सवाल यही है कि देहरादून जैसी शांत भूमि, उत्तराखंड जैसी देवभूमि में इस तरह का जो माहौल है वो कहीं ना कहीं पूरी तरह से जिस तरह से घटनाएं घट रही है वो एक तनावपूर्ण जैसा माहौल बनता जा रहा है। देहरादून से NDTV India के लिए किशोर रावत।
नीति आयोग के सदस्य और जाने माने अर्थशास्त्री डॉक्टर अरविंद विरमानी ने कहा है कि अर्थव्यवस्था में नए निवेश के लिए अब राज्य अपनी चेकलिस्ट तैयार करेंगे तो बेहतर तरीके से ये आकलन कर सकेंगे कि उनके यहाँ क्या-क्या खामियां हैं और किस सेक्टर में उन्हें क्या सुधार करने की ज़रूरत है। एनडीटीवी से बातचीत में उन्होंने कहा है कि खास तौर से जो पिछड़े राज्य हैं उनको अपनी चेकलिस्ट बनानी चाहिए।
इन्वेस्टमेंट एफडीआई एंकर इन्वेस्टर्स जिसको कहते हैं, एंकर का मतलब है वो एप्पल आई है, वो एंकर है, उसके साथ वो ग्रेजुअली अपनी सप्लाई चेन ले आएंगे अगर आप कंडीशंस क्रिएट करेंगे तो।
हम्म। हम्म।
वो बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म हम्म hmm हम्म हम्म
It's not just the final apple, जो उसके साथ सारी टेल समझ लीजिए, क्या समझ लीजिए।
हम्म हम्म
तो उसके कॉन्टेक्स्ट में जो प्रधानमंत्री ने जो लास्ट मीटिंग हुई थी, पब्लिक मीटिंग है, आया भी था शायद, हमने डिस्कस भी किया था, हमें उन्होंने आदेश दिया था कि आप कोई इंडेक्स बनाइए, जो जो कंपनी होती है ना उनकी चेकलिस्ट होती है, ओके।
हम्म हम्म
वो को, कोई भी कंपनी में कल परसों वो टाटा का जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है जो एप्पल को सप्लाई करके, मैं वो देख के आया हूँ, तो और और भी ओला का जो फ्यूचर फैक्ट्री है, तो ये सब लोग ऐसे नहीं जाके बैठ जाते, वो उनकी चेकलिस्ट होती है, वो कहते हैं ये ये क्या, for example availability of labour, आप वहां जाओगे कोई लेबर ही नहीं मिलती तो क्या करोगे?
हम्म हम्म हम्म
सो चेकलिस्ट, तो हम हमें प्रधानमंत्री ने आदेश दिया है कि आप कोई इंडेक्स या ऐसी चेकलिस्ट बनाओ जो जिसको हम सब स्टेट्स रैंक करेंगे और उसको इस्तेमाल करके स्टेट्स अपने आप देख सकती हैं कि हाँ ठीक है, ये हमारी चार कमियां हैं, तो every state will then be able to see कि क्या कमियां हैं, उसको किसको इंप्रूव करें ताकि सब जगह ये एफडीआई जाए।
हम्म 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 तो ये एफडीआई के कॉन्टेक्स्ट में है, इन्वेस्टमेंट, हाँ, ओके,
पॉइंट आप समझे, समरी पॉइंट ये ये है इन्वेस्टमेंट, एफडीआई, एंकर इन्वेस्टमेंट, सब जो कंडीशंस होती हैं वो सब सेम होती हैं।
स्टेट्स का इंडेक्स।
हाँ, स्टेट्स का इंडेक्स।